सारा ताम जाम देखके ये मज़ सोचना कि मैं किसी मेले में आई हुई हूँ बलके आज है छट पूजा और शाम का वक्त हो रहा है शाम की पूजा देखने के लिए आए हैं और यहाँ पे संसेट बहुत अच्छा हूँ क्या हाले दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और नए व्लाग में अभी ये हरीद्वार का गोवित घाट है आज शाम के वक्त जब घाट पे आई हूँ तो कापी जादा चहल पे आई हो रही है और मेरे पीछे में आपको दिखलाती हूँ कि कितनी सारे लोग है यहाँ पे अभी जो की अपनी शाम की जो पूजा है वो कर चुके हैं मुझे संसेट और संराइज देखना दोना बहुत पसंद है मुझे बहुत गर्व होता है कि मैं एक ऐसे देश की वासी हूँ जहाँ पर इतनी विविदताएं हैं बोल चाल, उठना बैटना, खाना पीना, हमारे कल्चर कितने जादा डिफरेंट हैं लेकिन हम सभी एक साथ मिल जूल के रहते हैं हमारा देश एक सुन्दर सी बग्या की तरह ही तो है जहाँ पर अलग-अलग तरीके के जैसे फूल होते हैं एक बग्या में वही हमारे देश में कितनी सारी जाती, धर्म, अलग-अलग बोल चाल करने वाले लोग और फिर भी हम सभी एक साथ मिल जूल के रहते हैं, है ना तो पीछे आपको दिख रहा है, संसेट हो गया है और अभी भी वो जो हलकी लालिमा होती है संसेट की, वो कितनी प्यारी है घाट के पास, आप अच्छी तरीके से, यहां से मैं दिखलाती हूँ आपको कितनी अच्छी लालिमा है, और जब मैं कल सुबा आऊंगी, यहां पे सन्राइस के वक्त, तो उस वक्त भी जो खुबसूरत व्यू है वो देखने लायक होगा यह है हईद्वार का गोविन घाट, जो की मेरे घर के बहुत पास है, इंफेक वॉकिंग डिस्टेंस पे हैं, तो अक्सर मैं यहां पे सुबा और शाम आया करती हूँ एक यही एक ऐसा फेस्टिवल है, जो मुझे लगता है कि सभी धर्म जाति के लोग एक साथ एक जगा आखे मिलके मनाते हैं, जहां किसी तरह का भेदवाव नहीं लगता मुझे इकला होता है ऐसा फेस्टिवल लगता है मुझे जो कि सभी लोग होते हैं, चुआ चुट बेज़वाव कुछ भी नहीं, तो मुझे लगता है कि इस पर परिवार मिलके मनाता है, और यहां पर आपको फेमलियर यूनिटी भी देखने को मिलेगी, कि पैरेंट्स भी हैं, औ और बच्चों के दादा दादी भी हैं, और सभी लोग मिलकर मना रहे हैं, और शाम की पूजा के बारे में, शाम की पूजा डूपते हुए शूरी को अरग देते हैं, उनकी उपासना होती है, और यही मैं यही कहना चाहूँगा, कि यही एक फेस्टिवल इसमें दूपते ह और जूपते हुए सुरी के भी आरादना होती है और जूपते हुए सुरी के कि आरादना होती है, तो आज तो शाम का अरग दे रहें हैं लोग, और कल सुभे की आरग होगी, सुभे बूज़ी सभी का चार चार 1 चार आजाएंगे, और मैं कह ρょτά थाया थाथ पानी को लेक अगर आप मीडिया से हो तो मैं बोलना चाहूंगा कि पानी का लेवल बहुत डाउन है तो प्रसासन ने अभी अभी पानी छोड़ा है बहुत एक सीडिय उपर आई है इससे अरग देने में वो जो महिलाए है पानी में आधा डूब कर अरग देती है ना वो एक प्रॉलम प्र अब उढ़ जानी सकती उढ़ जाने सकती क्योंकि गहरा है कैसी है अंटी नमस्ते आप बहुत इंदर लगी है लाल कप्रें में पूरा आधा बहुत इच्छी लेगी है मैंने भी लाल पहना है देखो लेकिन तुम्हारा अच्छा नी नी है तैंक्यू सर तो अभी शांद के वक्त की पूजा तो हो गई है कल सुबह आएंगे और कल सुबह आके खूब सारे लोगों से ठेकुआ मांग के खाएंगे वैसे प्रशाब तो मिलता ही है और जो ठेकुआ होता है उसकी बात ही कुछ और है मैं तो जब अपने ऑफिस में थी तो लोगों से बोल-बोल के रखती है आतिश बाजियां भी बहुत जादा हो रही है जैसा कि आप सभी को पता है कि दशेहरा से दिवाली के बीच में यहाँ पे घाट पे जल नहीं आता है जिसकी वजह से साफ सफाई हुई है सिल्ट हटी है पूरी रेथ हटी है तो जो पानी का लेवल है वो थोड़ा सा लिकत आ रही होगी कि पूरा का पूरा नीचे नहीं जा पा रहे हैं क्या बोला नाव्या हाई नाव्या फेस्टिवल्स में दोलो नगारे ना हो तो उसमें फेस्टिवल की बाद भी कम हो जाती है नहीं तो अभी चलते हैं घर और सुबा फिर से आर्ली मॉर्निंग आएंगे जब सूरा जुगेगा ताकि सुबा की जो पूजा होगी उसको भी फिर से देख सके और खूब सारे ठिक हुआ खा सके अब मेरा रूटीन ऐसा सेट हो गया है कि मेरी आख अपने आप साड़ी चार पांच बजे खुली ही जाती है तो अब चलते हैं सन्राइज देखने सुबा सुबा घाट पर इतनी जादा चहल पहल देख के क्या आपको ऐसा यकीन होता है कि सुबा के पांच बजे होंगे अभी नहीं ना मुझे भी ऐसा यकीन नहीं हो जब मैं यहाँ पे आई इतनी सारी आतिश बाजियां तो अब जैसे जैसे सुरज के उगने का वक्त होता जा रहा है वैसे वैसे घाट पर भीर बत्ती जा रही है तो जिनको जिनको लोगों को पूजा करनी है जो लेडी ने वरत रखा हुआ है वो अल्रेडी अभी गंगाजी में उतर चुकी है और यह मैं कल शाम में वो सामने वाले घाट पे थी कि अ जिल बत्ती जाएं के जिलिए भीर ही कि या अलब है रहा हुआ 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 है ऐसे चटपूजा का पर्व है सूर्य देवता की अराधना के तो उन्हों ने वरत रखा था पुत्र प्राप्ति के लिए सूर्य देवता की अराधना की थी एंधिस्न से पुत्र वाधा Хर्ण तो उसी उसको मानते वे सबी लोग उसकी प्राखना करते हैं और पुत्र प्राप्ती के लिए और पती के दिरगाई वगरा के लिए यह वरत रखा जाता है पूरी फैमिली के लिए अब फल से और उससे अरग उनकी आर्थी उतारी जाएगी तो यहां पे चट पूजा देखने आये हैं आप मनाने के लिए आते हैं आपकी फामिली भी आई हुई है अच्छा थंडा पानी यह बहुत पानी ठेटा पार है ना नहीं है यह भी ठंड इतनी एक वाई है इस बार तो प्रम जल्बी पढ़ गया यह नवंबर के लास्ट पढ सब्सक्राइब करें लगता है ना दूसरे बात यह ना इस बार जल्दी भी तो होगे ना सारे पर अपनी सु में होगा अक्सूबर के महीले हैं सब्सक्राइब करम लगेगा है जैसे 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 पढ़ती चली जाएगी ना यह फिटना उता जला जितना भी ग्राउंड वा तो अब संराइज अल्मोस्ट हो गया है और आप देख रहे हैं कि सामने वाले घाट पर भी चहल पहल काफी अधिक बढ़ गई है और मुझे भी बहुत जादा अच्छा लग रहा है कि इस तरीके का वैसे एक्सपीरियंस तो मैंने चट पूजा का एक्सपीरियंस अपने घर मद्य प्रदेश में भी किया था लेकिन हर जगा मनाते तो हैं अलग-अलग तरीके से लेकिन कुछ न कुछ डिफरेंस जरूर होते हैं मैंने देखा है बहुत जगा तो पानी की बहुत कमी होती हैं तो लोग ऐसा कुछ इंत कि एक तो यह गंगा जल हैं और दूसरी बात यह है कि यह इतना जादा ठंडा होगा अभी यकीन मानिये काफी जादा टेंपरेचर है लेकिन सुबह सुबह थोड़ा सा मैनेजबल होगा तो अब सूरज उग गया है और अब यह पूजा जो है उसके शुरुवात कर दी गई है हर जगा लोग ऐसे गोल गोल घूम कर और जो घर के पुरुष हैं वो भी काफी जादा इस वाले व्रत में मैंने यह देखा है कि घर के सारे के सारे सदस्य किसी ना किसी तरीके से अपना कॉंट्रिब्यूशन करते हैं तो एक तरीके से पूरे परिवार को जोडने वाला ह हमारे अच्छा एक बात और अगर आपने नोटिस की हो मुझे तो ऐसा लगता है कि जितने भी तित तेवहार आते हैं सेलिब्रेशन साते हैं वो रिष्टों को और मजबूत बना देते हैं अगर किसी से कोई कहा सुनी हुई है किसी ने कोई एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हैं तो हमेशा यही होता है कि तेवहारों में लोग एक दूसरे के करीब आही जाते हैं और मैंने छट पूजा में ऐसा देखा है कि पूरा परिवार एक साथ मिल के इस पर्व को मनाते हैं महा पर्व को मनाते हैं सभी लोगों ने जो कुछ भी मननते मांगी होंगी यहाँ पे अपने अपने हिसाब से उन सभी की मननते पूरी हों मैं दूआ करूंगी जितनी भी तपस्या की है यह तपस्या ही है मैं यह कहूंगी कि यह तपस्या ही है तो जिन लोगों ने जो तपस्या की है मननते मांगी सबकी दुआएं, सबकी मुरादें उपर वाला कुबूल करे इस पूरे संसार में मनुश्य, जीव, जन, तु सब भी बहुत ज़्यादा खुश हो मेरी तो यही दुआ होती है मिशा आंटी, आपसे खड़ी बात करनी है मुझे खर की बड़ी सब्रस्य बड़ी लग रही है इसको मैं यहां किता की आवाज आपी मुझे ज़रा चटपूजा की बारे में बताईए यह जो चटपूजा है बहुत प्राचिन काल से चल रही है सती यूग में जो है, सती अंसुया ने इस बरत को किया था महाभारत के यूग में जो है, ग्रोपती और पाचो पांड़ों ने मिलकर किया था अपने जो उन्हाने यूद लड़ा, अपने हप के लिड़ी उसमें सफलता पाने के लिए तो यह जो हमारा व्रत है, सिर्फ अपने व्यक्ति विसेस के लिए नहीं है यह पूरे समाज और पूरे देश के लिए किया जाता है, सब के उत्थान के लिए, सब के भलाई के लिए, सब के शांती के लिए, पूरे विश्यो का कल्यान के लिए यह व्रत है जो करते हैं। पूझा पार्ड ही है। कि लोग करते हैं। पुरे विश्यो का कल्यान हो। बहुत अच्छी बाद बताई आपने बहुत अच्छी बाद गई है और जैसे जो घर की जो मुख्य महिला करती है कोई भी कर सकता है कि यह जितना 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 वाते ना जो एक बीजी फल होते हैं तो सूर्य भगवान को चड़ते हैं, आशुद फल में जड़ा जाते हैं, इसमें जगल में पवित्री रूप से पाई जाती है, ऐसी चीजे जैसे एक सुथली करका फल होता है, मिलता नहीं है, शकर कन्दी, तो पवित्री फल होते हैं, उनी फलों को चुंचुंचुं कर कई स हैं तब उन चीजों से इस पूचा को संपन किया जाता है इसको मिला तो इसे समाज के सभी तर्य वाना का चड़ाते यह बागते हैं जो इसको ग्रहन करें वह मिल कर प्रेयंभाहू से एक दूर समील कर रहे ही जो हमारी विरासत में चीज़े होती है वो हमारे बड़े बुजूर्गों से आगे पासाओं होती है जो हमारी जेनरेशन की आगे वाली जेनरेशन को पासाओं करती है पिछली पीडी होती है, आगे वाली पीडियों के समझाती है, और देख देख कर लोग सीखते हैं, देखने से जितना अच्छे से सीख पाएगा, आदमें बताने से नहीं है, आप लोगों की तपस्या देखते हैं, कैसे सुबह उठते हैं, इसके तैयारी के लिए तो काफी द मचिन रही हैं, इसमें फास दिल लगते हैं, यह तो होता है, फिर भरना होता है, उसके बात फिर बड़ा होता है, खाए Hacka, फोरा दिन पूरी रात, समस्जे 36 घंटे तक केवल सांस लेना होता है, और कुछ निकाना होता है, इसमें 30 घंटे, आभी जैसे यह सारी जो वरत कर यह कुछ भी नहीं केवाल सांस मात्र लिया है जो बायू के सांस लिया है उसके अवला मुह में कुछ नहीं जाता है अब आर्क देने के बाद यह खोलेंगी गुड अध्रक और यह गंगा जल से अच्छा तो इसमें पारब्परिक वह क्योंकि गूड जो होता है गर्म होता है अग्रक जो होता है गल्ले के लिए फाजे मंद होता है तो उसको चूशती है और गंगा अजल को ग्रहन करके अपने वरत को बुड़ से फड़ी शक्ती मिलती है और गला साफ होता है चत्रीस घंटे से गला सुखावा रता है आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आउंटी आपने देखा आंटी ने कितनी अच्छी तरीके से मुझे ऐसा पता चल गया था कि ये घर की कोई बड़ी महिला ही है जिनसे बात करके आपको पूरी की पूरी जानकारी मिल सकती है तो मैंने उनी से डिरेक्टी पूछ लिया और उन्हेंने बहुत अच्छी तरीके से सारी की सारी जानकारी दी आपका क्या कहना इस बारे में तो अब सभी लोगों ने अपनी पूजा पूरी कर ली है मैं यहाँ पे तो बस दर्शक बनके आई थी लेकिन दर्शक के साथ साथ लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया और बहुत ही अच्छा लगा अपना पन लगा जिस तरीके से आँटी जी ने अपनी इन्फॉर्मेश और बहुत सारी बाते की छट पूजा के बारे में मुझे भी बहुत सी चीजें पता चल गई और इस तरीके से जब आप एक दूसरे से बात करते रहते हैं तो कल्चर्स भी ट्रांसफर होते रहते हैं और जैसे अब आंटी जी है अपने जो भी इन्फॉर्मेशन है जो भी ग्यान है वो आगे आने वाली पीडी को भी इसी तरीके से करके दिखला के बतलाती हैं समझाती हैं आने वाली पीडी भी इन चीजों को फॉलो कर पाए मेरा मानना है कि आप जहां कहीं भी हो जिस जगह पे भी हो आप उस कल्चर की रिस्पेक करें उन लोगों की रिस्पेक करें अपने बारे में बताएं उनके बारे में पूछें इसी तरीके से समस्दारी एक दूसरे के प्रती बढ़ सकती हैं आशा करती हूं आज का मेरा ये आज की व्लॉग में सबसे अच्छी बात क्या लगी और अगर चट पूजा के बारे में और कुछ भी ऐसी चीज हैं जो आप बताना चाहते हैं तो नीचे कमेंट जरूर कर दीजेगा। खूब ख्याल रखियेगा आपना और अपने परिवार का। अगले व्लॉग में फिर से मिलती हूँ धन्यवाद।